उत्तर परदेश की असी, बेहार की 40 वे पच्छमी बंगाल की 42 सीटों पर, अर्थात कुल मिलाकर इनकी 162 लोगसबा की सीटों पर. यहां के करोणों गरीबों वे मेहनत कस लोगों ने काफी जबर्दस तोर पर संक्तित होकर, बीजेपी एवं सिरी नरिंदर मोदी के एहंकारी, निरंकुस, वेंके अधिकान समामलों मेरही जन विरूदी सरकार के खिलाफ काफी डटकर चुनाबी लड़ाई-लड़ी हैं, इसम कोई संदे नहीं होना चाहिए, और जिसके अधार पर ही पूरे देश में यह आमधारना बन गई थी, कि खासकर इन तीनों राज्यों के कारण ही, अब सिरी मोदी सरकार को लोग सबाम चुनाबे ना तो पूर्ण बहुमत मिलेगा और ना ही इनकी सरकार दोबारा बन यह इन तीनों राज्यों से यह किये मैसेज जा रहा था, लेकिन आज लोग सबाम चुनाब का परिनाम जन भावना वर जन अपेक्षाओं के ठीक इसके उल्टा ही आया है, विप्रीत ही आया है, यह केवल सोचने वे समझने की ही बात नहीं है, बलकि इसके साथ साथ देश क यह आम जनता को यह था स्थितिवादी, वे पूनिवादी, समर्थित, गुलामी वाली विवस्ता को बदलने के लिए और भी कुछ करने के वे आगे और भी बड़ाई लड़ने को मजबूर करता है, और भी कुछ करने वे आगे और भी बड़ी लड़ाई लड़ने को मजब आदी निरंकुष सरकार के सामने घुटने टेकने लगें, तो तब फिर अंत में देश की जनता को खड़ा होना पड़ता है। नहीं चलेगा का संगर्स अपने भारत देश में कोई नई बात नहीं है। इस संगर्स ने कई उताब चड़ाब देखे हैं और अच्छे खासी सफलता भी अरजीत की है। सतावे सरकार में कुछ हर्तक भागेदारी भी बड़ी है। लेकिन दुख की बात यह है कि इसे इसे भी अब EVM के माध्यम से, इसे भी अब खासकर EVM के माध्यम से वर्तमान सताधारी पार्टी ने अर्थात बीजेपी एंड कमपनी के लोगों ने पूरे तोर से हाईजैक कर लिया है। और EVM से चुनाब कराने की यह एक ऐसी विवस्ता है जिसमें अनेकों कम्यां हमारे संग्यान में आए है। इसलिए पूरे देश में EVM का लगातार विरूध हो रहा है। और आज आए नतीजों के बाद से तो अब जनता का है इस पर से काफी कुछ विश्वास ही खतम हो जाएगा, अर्था चला जाएगा। चबकि इस मामले में देश की अधिकतर पार्टियों का चुनाब आयोगवे बीजेपी को यह कहना रहा है कि यह वह EVM की बजाए। वह EVM की बजाए बैलिट पेपर से ही चुनाब करा है। तो फिर चुनाब आयोगवे बीजेपी को भी इस पर आपती क्यों होती हैं। तो इसका मतलब कुछ तो गड़बड है और उत्तर परदेश में जो आज नतीजे आये हैं तो हम सोच कर ऐसा नहीं चल रहे थे कि गड़बंदन का इतना खराब नतीजा आएगा गड़बंदन का इतना खराब नतीजा आएगा कोई सोच के नहीं चल रहा था लेकिन जो भी कुछ सीटे गड़बंदन की हमारी जीती हैं तो यह भी योजनाबत तरीके से ऐसा लग रहा है कि कुछ सीटे इन्होंने जान गूज कर वहाँ पर EVM में गड़बड़ी नहीं तो ताकि जनता को यह लगे कि हमने कोई गड़बड़ी नहीं की है और बाकि जादातर जगा पर इन्होंने गड़बड़ी की है तो इसलिए लेकिन अधिकांस पार्टियां यह चाहती हैं चुनाबायोग से भी और सत्ताधारी पार्टी से भी कि जब जनता का इसके पर से विश्वास काफी है तक उतर चुका है खतम हो चुका है जनता के मजबूर ही है जब और कोई बैलेट पेपर की विवस्ता नहीं होगी तो जनता तो अपना बोड कहीं न कहीं तो कैसे न कैसे तो डालेगी जब बैलेट पेपर की विवस्ता नहीं है और EVM की है तो उनको बो बीजेपी के पक्ष में जैसा लोग सोच भी नहीं रहते कि ऐसा रिजल्ट आ जाएगा तो ये लोगों के जहन के नीचे से गले के नीचे से असानी से नहीं उतर रहा है लेकिन हमारे सभी अधिकतर सभी पार्टियां ये चुनाब आयोग से बीजेपी को ये लगातार कह रहे हैं कि वे EVM की बजाए ballot paper से चुनाब कराएं तो फिर चुनाब आयोग से बीजेपी को भी इस पर आपती क्यों औरी हैं जादि कोई गढ़बर नहीं है इनके दिल में कोई काला नहीं है तो फिर क्यों नहीं ballot paper से चुनाब कर आ रहे हैं देश के लोगतंत्र के व्यापक दागली के असंखा ऐसा होने से तो इससे चुनावी बहिमानी धागली के असंखा और भी ज़्यादा परवल हो जाती है और अब ऐसे में चुनावों को बैलेट पेपर से ही कराई जाने की मांग पर मानने सुप्रीम कोड को भी गंबिरता पूर्वक जरूर सोत्विचात करना चाहिए ऐसी हमारी मानने सुप्रीम कोड से भी पूर्जोर मांग है वरना फिर भारत के लोगतंत्र की इज्जत यहां जाती वादी वे पूझी वादी विवस्ता वालों के हातों में ही लगाता लुटती रहेगी और फिर एक व्यक्ति एक बोट वे हर बोट की एक समान कीम कभी नहीं रह पाएगा इसके साथ यह समय आ गया है कि बोट के अधिकार को मोलिक अधिकार में भी शामिल किया जाए ताकि उसी के अनुरूप देश की चुनावी विवस्ता को पूरे तोर से सही सार्थक वे इमानदार बनाया जा सके इसके साथ ही अब मेरा यही कहना है कि देश बड़ी मायूसी के साथ यह देख रहा है कि उच पदों वे संस्तानों में बैठे लोग किस परकार से सब्ता के आगे नत्मस्तक हो जाते हैं जिसका खामियाजा आखिर में देश की उन करूडों जनता को भुगतना पड़ता है जिनके हित की चोकिदारी वे रखवाल के लिए इन संस्ताओं को सविधान में जन दिया है प्रंतु याद रहे इससे देश की जनता को अगात जरूर पहुचा है लेकिन वे ना तो पहले कभी हारी है जनता और ना अभी भी वे अपनी हार मानने वाली है और ना आगे भी कभी अपनी हार मानने वाली है अर्थात इन सब का जनता सूथ सही बदला लेना भी खूब जानती है, के बल समय जब आएगा तो जरूर बदला लेगी, जहां तक इस लोग सबाम चुनाब के आए, आप परतियाशित परिनाम के समझ में आगे की कारिय योजना बनाने का मामला है, तो इस बारे में हमारे गटबंधन की तीनों पाटियों, अर्थात BSP, सपावे, लोगदन, तता हमारी तरह पीडित अन्यों और पाटियों के साथ भी मिलकर, आगे की रन्निती भी जरूर तैकी जाएगी, ऐसा नहीं कि हम लोग चुब बैढ जाएंगे, आगे की रन्निती भ पर्तियाशित ये चुनावी परिनाम पूरी तरह से आम जनता के गले के नीचे से नहीं उतर पा रहे हैं, जिससे सहन करना जनता के लिए काफी मुस्केली नहीं बलकि असंबब भी लगता है, इसके साथ ही ये भी सर्विर्दित है, कि हमारे गटबंधन की पाटियों के अर आदिकारियों, नेताओं, सांस्तों वे विधायकों आदी ने भी इस चुनाव में पूरे तनमन धन से, कड़ी महनत वे लगन से लगातार काम किया है, इस चुनाव में एक पूरे गटबंधन ने मिलकर काम किया, उन सभी का मैं हार्दिक दिल से आभार पर गट करती हूँ, और इस मामले में मैं खास कर सपा के परमुख सिरी अखले सियादव ने, वे राष्टे लोगदल के परमुख चोदरी अजीक सिंग ने भी अपनी जिस पूरी मानदारी वे निस्टा के साथ अपने गटबंधन के सभी उमीदवारों को जिताने की, जो पूरे जीजान से हलाके उत्तर परदेश सहीद अन्य और राज्यों में भी हमें अपनी मेहनत के फलसरूप अपेक्षित नतीजे नहीं मिलने पर काफी तकलीफ तो जरूर हो रही है, बहुत दुख है हमें, लेकिन परम्पुजे बाबा साब डॉक्टर भीम राव अंबेडगर के संगर्सों से प्रेणा लेकर फिर भी हमें अपनी मेहनत वे संगर्स को लगातार जारी रखना है, बाबा साब डॉक्टर अंबेडगर के तरह हमारा जीवन ही संगर्स है और संगर्स ही हमारा जीवन है, अर्थात यह हमारा लक्ष होना चाहिए, तो तबी फिर सफलता भी हमारे एक ना इतिन कदम जरूर चुमेगे, वैसे भी हमारा सुरूर से ही संगर्स, यह करोडों, गरीबों, मजदूरों, किसानों, बेरोजगारों वे अन्य मेहनत का स्लोगों के साथ साथ, दलितों, आदिवासियों, पिष्डे वर्गों, मुस्लिम वे अन्य धार्मिक अल्प संक्रकों के हित्व कल्यान अब उनके भविस्य से ही जुडा रहा है, जिसे अभी भी बरकरार जारी रखना है, तो इस उम्मीद के साथ ही, अब मैं अपनी बात यहीं समात करती हूं, धन्यवादी.